Xiaomi ने फिर से एक बार जो है वो ये साबित कर दिया है कि अगर वो कुछ चाहें और वो ना कर पाएँ, ऐसा जो है वो मुमकिन नहीं है। पिछले साल में उन्होंने पोको के F1 को लाकर एक बजट सेक्शन में एक प्रीमियम स्पेसिफिकेशन देकर जो है वो लोगों की मैथ हिला दी थी और बोला था कि भैया do the math. तो 2019 के अंदर हम फिर से तैयार हैं किलर वर्जन 2.0 के लिए, लेकिन यहाँ पर वो बोलते हैं उसको Redmi का K20। India में भी उम्मीद करते हैं कि इसी तरह से ही आने वाला है। तो आइए फटाफट से देख लेते हैं कि क्या Redmi ने ड्रैगन को किल किया या नहीं। लास्ट वीडियो में मुझे लगा कि शार्क वाग, लेकिन ये इनका स्लोगन है कि किल the dragon. तो डब्बा हमने खोल के दिखाया था आपको, साथ ही साथ में बहुत सारी चीज़ें बताई थी, खाली डब्बा खोल के नहीं छोड़ेंगे। और आज करने वाले हैं यहाँ पर फोन का full review pros and cons के साथ में। नमस्कार, शर्मा जी की वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम करने वाले हैं full and final review Sharma ji के स्टाइल के अंदर। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर फ़ोन की प्राइस, बिल्ड और अवेलेबिलिटी की। जी हाँ, पहले ऐसे करते थे। तो फ़ोन की जो प्राइस है वो चाइनीज़ के हिसाब से 25,000 रुपये है। हमारे पास में जो मॉडल है वो हमारे पास में जो है वो 6GB और 64GB वाला, यानी कि बेस वेरिएंट है इसका। तो ये बेस वेरिएंट जो है वो लगभग चाइना में 25,000 रुपये का है और उम्मीद करता हूँ कि इसकी जो प्राइस है, जो प्रो वर्जन है 6/64 की, वो इंडिया में भी लगभग जो है वो 22,000 रुपये के आसपास में आनी चाहिए, क्योंकि पोको का F1 आया था। लेकिन अगर माने कि भैया विकास हो रहा है देश के अंदर, जिस तरह से 6G में 30 से 32 हो गया, तो अगर आप मानते हो कि इसकी कीमत 2,000 रुपये और बढ़ सकती है तो 23,999 रुपये मेरे हिसाब से स्टार्टिंग प्राइस होनी चाहिए K20 Pro की। K20 phone भी आएगा और उसकी जो प्राइस मुझे लगता है कि 18 से 20,000 रुपये के अंदर होनी चाहिए, स्नैपड्रैगन के 730 और फलाना ठिकाना के साथ में। अवेलेबिलिटी की अगर बात करते हैं तो भैया Xiaomi की वही कहानी है कि आप रेस में लगे रहो, अगर आप में दम है तो आप रेस में जीत जाओगे और अगर आप रह गए तो बिछड़ जाओगे। मतलब वही फ्लैश सेल की कहानी है, वहीं से मिलेगा आपको बड़े ही आराम से। कहाँ कहाँ मिलेगा, कैसे कैसे मिलेगा वो आपको पता चल ही जाएगा। अगर बात करते हैं यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी की, तो भैया फ़ोन का जो डिज़ाइन है वो बहुत ही बढ़िया लगता है, देख करके मज़ा आता है और फीलिंग आती है यार कि भैया आपने हाथ में प्रीमियम फ़ोन पकड़ रखा है। वरना आज की तारीख में 25,000 रुपये के अंदर सैमसंग के वो वाले फ़ोन आते थे, गुलाबी गुलाबी काले काले मैट फिनिश के साथ में फ़ोन आते थे। उसके बाद में पोको यहाँ पर आया। पोको का जो डिज़ाइन था वो इतना कुछ खास नहीं था, नॉर्मल सा डिज़ाइन था। लेकिन यहाँ पर अगर आप क्लोजली देखोगे इस फ़ोन को, हमारे पास में ब्लैक कलर में है और मुझे ब्लैक बड़ा पसंद है।
पहन भी मैंने ब्लैक रखा है। लाइनिंग है इसके अंदर और पता नहीं आप उसको कार्बन फाइबर जैसा भी बोल सकते हैं। डिज़ाइन देखने में सिर्फ है नहीं, है तो पूरा ग्लास बैक दिया है यहाँ पर आगे और पीछे की तरफ, लेकिन हाथ की फीलिंग जो है बढ़िया आती है। और साथ ही इन्होंने जो है कवर भी दिया है, अब चाइना वाले में दिया, इंडिया वाले में पता नहीं काला मिलेगा या क्या सिलिकॉन वाला मिलेगा, लेकिन कवर लगा के रखना चाहिए क्योंकि अगर शाओमी का फ़ोन टूट जाता है तो भैया ठीक कराना उसको भी बहुत मुश्किल है। पता है ना कहानी आपको वन प्लस वाली, सेम टू सेम यहाँ पर भी है। मैंने भी चलो छोड़ो, ज़्यादा उसमें डीप में नहीं जाते हैं। तो ये यहाँ पर कहानी है। अवेलेबिलिटी बिल्ड वगैरह अच्छी है और अभी तक हमने गिराया विराया नहीं है तो वो सब जो है वो बच गया है। तो अगर आप बोलोगे तो इससे भी जो है वो ढक्कन खोल के एक टेस्ट जरूर करेंगे, ठीक है। पहले लॉन्च तो हो जाने दो। स्क्रीन से बात करते हैं, यहाँ पर 6.39 इंच की फुल HD plus वाली यहाँ पर स्क्रीन दी गई है। स्क्रीन की क्वालिटी एमोलेड है क्योंकि आपको इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। स्क्रीन पूरी की पूरी आप देखोगे ना सामने की तरफ फुल स्क्रीन है। और जब से ये नॉच आई ना तब से दिमाग का दही कर रखा है सालों ने कि यार मतलब हमारा पूरे पैसे दिए हमने फिर भी हमको स्क्रीन जो है वो कम दी है। एक बार एक बस के अंदर जा रहे थे और एक ड्राइवर नहीं जो वो कंडक्टर होता है उसने बताया मुझे कि शर्मा जी देखो मैंने जो है वो वीवो का फ़ोन लिया, पता नहीं कोई फ़ोन था पहले उसमें नॉच थी, कहता मैंने पूरे पैसे दिए देखो फिर भी स्क्रीन है ना कटी हुई दी है मुझे। तो हर कोई जो है वो नॉच को नहीं समझ पाता है। तो नो नॉच डिज़ाइन है, कंप्लीट स्क्रीन डिज़ाइन है, फुल बॉडी डिज़ाइन है, लो बेजललेस, बिल्कुल बेजललेस तरह का जो डिज़ाइन दिया गया, तो बढ़िया लगता है यार स्क्रीन कॉन्टेंट व्यू करने के अंदर। उसके बाद में बात करते हैं ग्लास का डिज़ाइन है, तो आपको बहुत बहुत प्यार से केयर के साथ में रखना होगा इसको, आपको अपने बच्चे की तरह रखना होगा, फेंकना वेंकना बिल्कुल मत, टूट जाएगा तो दिल भी टूट जाएगा आपका साथ में। हमारे एडिटर साहब कहते हैं कि ये हैवी लगता है, तो भैया मुझे हैवी नहीं लगा। मैंने इसको आईफोन के साथ में भी उठा करके देखा, 6G के साथ में भी उठा कर देखा, तो वजन ऑलमोस्ट सेम है। हाँ S10 plus से थोड़ा सा जो हैवी है, S10 plus काफ़ी लाइट है, लेकिन यहाँ पर वजन कवर के साथ और कवर के बिना उतना ही है जितना आईफोन मैक्स का है और 6G का है। कनेक्टिविटी ऑप्शंस की बात करें तो भैया हमारे पास में जो है वो चाइनीज़ वर्जन है, तो इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आप भी ले सकते हो। मैंने इसमें जो है प्ले स्टोर सब कुछ डाल रखा है और बड़े आराम से मक्खन शक्खन चलता है। दुनिया की जितनी एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर है आप सारी की सारी डाउनलोड कर सकते हो, चला सकते हो, बशर्ते कि आपने प्ले स्टोर, गूगल और गूगल की जो प्ले सर्विसेज हैं ये तीनों डाल के जो रखी हों। अब बात करते हैं फ़ोन के हाईलाइट जो यहाँ पर है, कैमरा है। और कैमरा जो है आप देखते हैं बीच की तरफ दिया गया कैमरा में डिज़ाइन आपको जो सबसे ऊपर वाला जो कैमरा है वो 48 मेगापिक्सल का कैमरा है। और Redmi के Note 7 Pro से Xiaomi ने इंडिया में 48 मेगापिक्सल पे जोर देना शुरू कर दिया है। तो वो वाला आपको यहाँ पर जो है कैमरा दिया गया। 8 मेगापिक्सल का जो कैमरा है वो f/2.4 का है और वो आपको यहाँ पर टेलीफोटो मिलता है। 13 मेगापिक्सल वाला जो है वो अल्ट्रा वाइड आपको मिलता है। सेल्फी कैमरा की अगर बात करें तो सेल्फी कैमरा यहाँ पर आपको जो है वो पॉपअप वाला मिलता है। हालांकि कैमरा में कुछ नया नहीं है, मगर मैं आपको कहता हूँ कि कैमरा में कुछ नया है तो नया कुछ नहीं है, लेकिन जो टेक्नोलॉजी है वहाँ पर जो है वो एक साउंड दिया गया है और साथ में हल्की सी जो है वो लाइट दी है इन्होंने। और जो इसका जो मूवमेंट है, अगर आप बोलते हैं एलिवेटिंग कैमरा कुछ भी बोलते हैं, जो पॉपअप है बहुत स्लो है। अगर मैं आपको एक सिंपल सा कंपैरिजन करके दिखाता हूँ यहाँ पर वन प्लस के कैमरा के साथ में, जो कि सेम टू सेम वीवो का ही कैमरा है। ये लो दोनों को एक बार बंद कर देते हैं और दोनों को एक साथ चलाते हैं। ये मैंने दोनों को एक साथ में दबाया तो यहाँ पर लग तो रहा है कि पहले निकल रहा है वीवो वाला, हाँ, जब तक आप एक्सपेरिमेंट नहीं करते ना आपको पता जो है नहीं चलता है। हाँ, तो यहाँ पर कैमरा जो है मेरे हिसाब से वन प्लस के से तो बढ़िया है भाई साहब। एक और पॉइंट मिल गया वन प्लस के लिए। भाई बहुत स्लो कैमरा तेरा, चलता नहीं वो ढीला, वो इतना जल्दी नहीं निकलता। एक बार फिर से ट्राई करता, एक बार और, एक बार और भाई स्लो मोशन में दिखा देना, स्लो मोशन में। थकेला कैमरा भाई तेरा, दम नहीं तेरे भैया। भाई भाई K20 Pro भाई साहब मेरे को स्लो लगा था, लेकिन भाई साहब कंपेयर कर लिया हमने, बहुत बढ़िया है। आपको भी दिखा दे कंपेयर करके। सेल्फी पिक्चर की अगर बात करते हैं तो कुछ सेल्फी पिक्चर आप यहाँ पर जो है वो देख सकते हैं, जो मैंने इसके अलग अलग मूड में, अलग अलग मोशन में, अलग अलग नोशन में और स्लो मोशन में भी जो लेने की कोशिश की है तो वो आप देख सकते हो। सॉफ्टवेयर की अगर बात करते हैं तो अगर आप एक Redmi lover तो नहीं कहूँगा, लेकिन Redmi user हैं, तो अगर आपको MIUI का सब कुछ फंडा पता है कि कौन सी चीज़ कहाँ से आती है, तो आपके लिए कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ये Vivo और Oppo की कलर OS और फन टच वाली OS नहीं है जिसमें आपको सोचना पड़ता है कि भैया वो कहाँ पे आएगा, ये कहाँ पे आएगा, इसमें ये तो है ही नहीं, वो तो है ही नहीं, ये चल नहीं रहा, वो नहीं चल, सब कुछ मिलता है आपको, बस थोड़ा थोड़ा अलग से कस्टम स्किन मिलती है और कुछ कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा ही मिल जाती हैं इसमें आपको, जो आपको अभी भी गूगल के स्टॉक वॉक में देखने को नहीं मिलती हैं। बात आती है भाई साहब परफॉर्मेंस, तो भैया Xiaomi जो है वो शुरू से अपने प्रोसेसर को लेकर बहुत ज़्यादा जो है वो ऑब्सेस रहता है। ऑब्सेस का मतलब ये है कि आपको बहुत बढ़िया प्रोसेसर दिखाता है वहाँ पर और उसकी परफॉर्मेंस भी एक्चुअल में देता है। ऐसा नहीं है कि भैया प्रोसेसर बोल दिया और वो दमदार जो है वो ना निकले। तो टॉप नॉच आज तक जो मिलता है आपको स्नैपड्रैगन 855 दिया गया है, गेमिंग के लिए बेस्ट है। गेम खेल के दिखाऊँ क्या? चलो देख लो थोड़ी सी, देख लो देख लो देख लो। तो भैया PUBG चल रही है आजकल, तो एक ज़माना था हम एसफॉल्ट 8 खेल के दिखाया करते थे। जी हाँ, मेरा ज़माना जो है 2015-16 एसफॉल्ट 8 खेल के निकला है। ये जब से 2018 आया तब से PUBG ने जो है मेरा काम छीन लिया है। मुझे बिल्कुल पसंद नहीं PUBG, क्या करूँ मैं। बेंचमार्क स्कोर की अगर बात करते हैं तो 3,71,702 इसका जो है वो मिला है, जो कि अगर आप एक Oppo नहीं OnePlus के 7 Pro से कंपेयर करोगे तो उसमें थोड़ा ज़्यादा आया था 3,74,000। मैंने क्लैरिफाई किया था वीडियो में। अगर आपको देखना है कंपेरिजन OnePlus 7 Pro के साथ, दे रहा हूँ ऊपर देखना। इसका डिब्बा खोल, मतलब डिब्बा खोल नहीं, डिब्बा खोल से बेटर वो भी दिया आपको। बैटरी की अगर बात करते हैं तो भैया 4000 mAh की बैटरी है, एकदम मक्खन बैटरी, स्मूथ बैटरी है। चार्जिंग टाइम की अगर बात करता हूँ तो भैया डेड था फ़ोन, चार्ज पे लगाया मैंने, चार्जिंग जो है वो 0 से 10% हुई लगभग कितने मिनट में, 11:04 पे लगाया था, 11:16, तो लगभग 12 मिनट में 10% चार्ज हुआ और उसके बाद में 10% से लेके जो 100% चार्ज हुआ वो 70 मिनट में हुआ। तो टोटल 82 मिनट्स में 4000 mAh की बैटरी जो है वो चार्ज हो गई। लेकिन किससे? मैंने यहाँ पर यूज़ किया सैमसंग का 25 वाट वाला चार्जर, क्योंकि हमको डब्बे में जो है 18 वाट का चार्जर मिला था और ये वाला जो चार्जर है ये काफ़ी 27 वाट वाली चार्जिंग को सपोर्ट करता है। तो मैं कहा 2 वाट से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, C type to C type वाला सैमसंग का चार्जर यूज़ किया था। तो 82 मिनट्स में पूरा इसने जो है वो चार्ज किया है। अब Xiaomi वाले ये कह रहे हैं कि हो सकता है कि इंडिया में आपको जो है वो 27 वाट वाला चार्जर मिले, लेकिन मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं है कि वो मिलेगा। आपको 18 वाट से काम चलाना पड़ेगा। लेकिन अगर आप कहीं से जुगाड़ कर लेते हैं 25 28 वाट वाला चार्जर को, तो 82 मिनट्स में चार्ज जो पूरी कर सकता है विदाउट कि आपने उसमें बीच में कुछ यूज़ किया हो। तो जो ओवरऑल बैटरी है वो यहाँ पर स्टैंडर्ड है। यहाँ पर Xiaomi की वो 4000 की बैटरी हर फोन में चिपका देता है, वो पता नहीं कब अपग्रेड करेगा। लोग यहाँ पर 5 5 पहुँच गए हैं, इवन M10 20 में भी 5000 की बैटरी मिलती है। Xiaomi कुछ करो यार, बैटरी कब बढ़ाओगे तुम। चलो इसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर ऑडियो एंड वीडियो क्वालिटी की। फ़ोन के अंदर आपको जो है वो बेजल के अंदर ही स्पीकर दिया गया है। कॉल क्वालिटी ठीक है, ज़्यादा बुरी नहीं आप कह सकते हो उसको, कॉल क्वालिटी अच्छी है, आपको सुन जाएगा, ऐसा नहीं है कोई इको लग रहा है या कुछ लग रहा है, तो कॉल क्वालिटी में आपको जो कोई शिकायत जो है नहीं आएगी। 4G का नेटवर्क है वो भी बढ़िया चलता है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, मक्खन एकदम स्मूथ चलता है। फ़ोन के अंदर जो है वो स्पीकर सिंगल ही दिया है, तो अगर आपको डुअल स्पीकर सुनने की आदत पड़ गई है आईफोन में और सैमसंग में तो फिर आपको अजीब सा लग सकता है, लेकिन सिंगल स्पीकर ही है तो स्पीकर की क्वालिटी अच्छी है। वीडियो क्वालिटी की बात करते हैं तो एमोलेड स्क्रीन यहाँ पर दी है। अगर मैं सीधे सीधे आपको एमोलेड स्क्रीन का एक कंपैरिजन करके दिखा देता हूँ यहाँ पर, जो आप देख सकते हैं, तो एमोलेड में जो कलर्स आते हैं उतने इफेक्टिव यहाँ पर मुझे नहीं लगे हैं इस फोन के अंदर। स्क्रीन जो है वो नॉर्मल TFT LCD से कंपेयर करोगे तो अच्छी लगेगी, लेकिन एमोलेड टू एमोलेड कंपेयर करोगे तो आपको लगेगा नहीं यार कुछ कमी रह गई है। तो स्क्रीन कौन सी कंपनी की यूज़ की है पता नहीं भाई साहब, एमोलेड किसकी, सैमसंग की यूज़ की है, LG की यूज़ की है, किसकी यूज़ की है नहीं पता है, लेकिन वो क्वालिटी ऑफ लेवल, यानी कि अगर 100% एमोलेड को बोलते हो तो ये जो है वो 90% है, 10% का कुछ ना कुछ लोचा इसके अंदर हमको लगा है। कॉन्ट्रास्ट रेशियो बढ़िया है, ब्लैक्स बढ़िया है, सब कुछ बढ़िया है, लेकिन यार वो मजे वाली बात नहीं। मतलब आप 25,000 रुपये दे रहे हो तो फिर आप यार 60,000 से कंपेयर नहीं कर सकते हो ना। सिक्योरिटी ऑप्शन फिंगरप्रिंट मिलता है आपको, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर खट से खुल जाता है, बस थोड़ा सा जोर लगाना पड़ता है आपको। स्क्रीन अपने आप वेक हो जाती है, हाथ में उठाते हो तो और दबाओ और ये जो है वो खुल जाता है। ये देखो फिर से दबाओ और ये जो है वो पहले स्क्रीन को आने दो, उसके बाद दबाया और ये खुल गया। फेस अनलॉक की बात करते हैं तो इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम ये है कि आपको पहले स्क्रीन ऑन करनी पड़ेगी, उसके बाद में इसको जो स्वाइप अप करना पड़ेगा आईफोन की तरह, तो फिर भाई साहब आएंगे और फिर जाएंगे। मैं इसलिए कह रहा था कि इसका जो ये वाला सिस्टम है ये थोड़ा मुझे जो है वो स्लो लगा है। ये देखो आया और गया, तो बस उसलिए मुझे लगता है कि थोड़ा स्लो है और बेटर ये हो सकता था। तो ये रहा यहाँ पर हमारा 10 पॉइंट रिव्यू K20 Pro के लिए। 10 पॉइंट तो नहीं हमने बता दिया, और लास्ट पॉइंट जो है वो यहाँ पर है कंपैरिजन का। अगर भाई साहब आप कहते हो कि यार ये लेना है तो Zenfone ज़ेनफोन की बात नहीं करते हैं यहाँ पर, बात करते हैं यहाँ पर Asus के 6Z की। तो ये वाला फ़ोन आपको लगभग जो है वो 33,000 रुपये के अंदर मिलता है। इस फ़ोन के अंदर भी आपको ऑलमोस्ट सब चीज़ें सेम मिलती हैं, लेकिन जो फ्लिप कैमरा है वो नॉच की तरह है। हमारे एडिटर साहब को पसंद नहीं आता, लेकिन हमको बड़ा पसंद आता है फ्लिप कैमरा। मुझे पॉप से फ्लिप ज़्यादा पसंद आता है। हालांकि थोड़ा ये भी थकेला है, स्लो है, आपको स्वाइप करना पड़ेगा, फिर आएगा फिर जाएगा। देखने में बड़ा अच्छा लगता है, जिस तरह से आईफोन दिखाने में बड़ा अच्छा लगता है ना, उस तरह से ये देखने में बड़ा अच्छा लगता है। तो 32,000 इसकी जो प्राइस है, अगर इससे कंपैरिजन देखने जाता है तो वो करेंगे आने वाले समय के अंदर, लेकिन ऑलमोस्ट लगभग सेम चीज़ें मिलती हैं। कुछ कुछ यहाँ पर ऑडियो में आपको बेटर चीज़ मिलती है, डॉल्बी वॉल्बी दिया है, डुअल स्पीकर वगैरह है, तो वो सब, लेकिन थोड़ी बहुत जो कमी रखी है उसके हिसाब से जो प्राइस है वो आपको यहाँ पर मिल देते हुए इसके फ़ोन की। लेकिन अगर आप बोलते हो नहीं भाई साहब OnePlus 7 Pro है, तो भैया वो बिल्कुल भी वर्थ नहीं है, उतने में तो जो दो है ये आ जाएंगे। कितने आ जाएंगे? दो आ जाएंगे साथ में ना, 2-3 हज़ार रुपये बचेंगे, फिर वहाँ से आप पावर बैंक भी खरीद सकते हो। कौन सा वाला? Xiaomi का ही बढ़िया वाला, नहीं तो फिर Mi Band 4 खरीद लेना, वो भी आ गया मार्केट के अंदर बिल्कुल ठीक है। तो ये था हमारी तरफ से यहाँ पर रिव्यू। प्रोज एंड कॉन्स यहाँ पर अच्छी है, मतलब कि प्राइस अच्छी है, स्पेक्स अच्छी है। कॉन्स की बात करते हैं, छोटी मोटी यहाँ पर कमियाँ रह जाती हैं जो मैंने बताया आपको स्क्रीन के ऊपर है। डुअल स्पीकर होता तो और ही बढ़िया यहाँ पर लगता। पॉप कैमरा जो है वो ठीक है, जैसा मैंने कहा कि हाँ ठीक है। कैमरा क्वालिटी भी आप देख सकते हो। वीडियो में यहाँ पर जो है वो थोड़ा और इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, तो वीडियो क्वालिटी को भी यहाँ पर इंप्रूव करना पड़ेगा। लेकिन ओवरऑल अगर आपको लगता है ना जो माइंडसेट बनाया है Xiaomi ने यहाँ पर कि फ्लैगशिप फ्लैगशिप फ्लैगशिप, उस बेसिस पे ये जो है वो आगे पार निकल जाता है। और किलर 2.0 या K20 Pro अगर आप बोलोगे तो उस पर ये खरा उतर रहा है। तो क्या करना है, बस लग जाओ रेस के अंदर, जैसे ही आपको मिल जाए तो आपका जीवन उद्धार हो जाएगा। और इस फोन को लेने के बाद में आप Poco F2 का नाम मत लेना बिल्कुल भी, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करके रखना अगर आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग और नॉलेज वाले वीडियो देखने हैं, ना कि फेक गिवअवे लेने हैं। तो आप बने रहिए हमारे साथ और बोलते रहिएगा भारत माता की जय। जोर से बोला करो, शर्माया मत करो।